बड़ी खबर के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हूं। मोहम्मद shahabuddin के बेटे osama shahab को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। जमीन के मामले में विवाद हुआ था, गोलीबारी हुई थी और इनको इनके सहयोगी के साथ नामजद किया गया था और इसी मामले में osama shahab राजस्थान के कोटा से गिरफ्तार हुए। हुसैनगंज उनको पुलिस लेकर के आई, उनको सिवान कोर्ट में हाजिर किया गया, जहां से चौदह दिन के लिए उनको न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। osama shahab को मंडल कारा में रखा जाएगा। चौदह दिनों के लिए उनको न्यायिक हिरासत में भेजा गया है। बताया जा रहा है कि वो सिवान के मंडल कारा में रहेंगे और वहीं से पूरी पड़ताल होगी कि क्या पूरा मामला हुआ है। इनके ऊपर आरोप है कि बयालीस कट्ठे जमीन को लेकर के ये विवाद करने के लिए जमीन पर चढ़ गए थे अपने सहयोगी सलमान के साथ। वहां पर काफी हंगामा हुआ था, गोलीबारी हुई थी और इनको नामजद बनाया गया था। सलमान के साथ इनके सहयोगी सलमान को भी नामजद किया गया है, जिसमें बारह लोगों को अज्ञात रूप से दिखाया गया है और इसी मामले में राजस्थान के कोटा से इनको गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि हुसैनगंज थाना के छपिया बुजुर्ग के फुलवारी में बयालीस कट्ठा जमीन को लेकर के गोलीबारी हुई थी, जिसमें जमीन मालिक अभिषेक कुमार उर्फ जिमी के द्वारा osama shahab और उसके करीबी सलमान समेत चार लोगों के खिलाफ नामजद एवं बारह अज्ञात लोगों के खिलाफ हुसैनगंज में मामला दर्ज किया गया था, जिसमें पहली बार osama shahab को गिरफ्तार किया गया है। और osama shahab को राजस्थान के कोटा से गिरफ्तार किया गया जब अपने साथियों के साथ वो कार से सफर कर रहे थे और पुलिस को शक हुई और उसके बाद जब कार को रोक करके देखा गया तो उसमें osama shahab थे, मोहम्मद shahabuddin के बेटे थे और मोहम्मद shahabuddin के बेटे को वहां से हुसैनगंज लाया गया। हुसैनगंज लाने के दरमियान काफी लोग उनके पीछे पीछे थे, उनके समर्थकों की गाड़ियों की फहरिस्त लगी हुई थी और उनको हुसैनगंज ला करके सिवान के व्यवहार न्यायालय में पेश किया गया, जहां से चौदह दिन के लिए उनको न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। बताया जा रहा है कि वो सिवान के मंडल कारा में रहेंगे। जिस समय osama shahab को कोर्ट में पेश किया जा रहा था, हजारों की संख्या में उनके समर्थक भी कोर्ट परिसर में पहुंच गए थे और जब उनको चौदह दिन के लिए न्यायिक हिरासत में भेजने की बात सामने आई, उनके समर्थक बिगड़ गए, नाराजगी जाहिर करने लगे और उन्होंने आरोप लगाया कि उनको राजनीति के तहत फंसाया जा रहा है। तो आगे की रिपोर्ट के लिए बने रहिए deswanews के साथ। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।